हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं error page in our React application. जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो थ्रू आउट दिस कोर्स हम ये ऑसम वेबसाइट क्रिएट कर रहे हैं जहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा दिखाई दे रहा है, जहाँ पे पूरा डेटा हमें दिखाई देता है। बट एक चीज़ है कि, uh, लेट्स इमेजिन मैं कल के दिन चलो मैं होम पे गया या मैं कोई भी पर्टिकुलर पेज पे जाता हूँ, कुछ भी उल्टा फुल्टा लिखता हूँ, तो हमें इस तरीके का एक होम पेज दिखाई दे रहा है। I mean not a home page, हमें एक एरर पेज दिखाई देता है। 404, uh, बेसिकली पेज है, बता रहा है भाई go back to home page या जो भी हो go back to home page. तो ये जो एरर पेज है इसको हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। And believe me in, uh, React Router version 6.4 error page banana, uh, it's like a piece of cake, like एकदम ईजी हो चुका है अभी, ठीक है। मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो we have a useRouteError करके हमारे पास एक हुक है, ठीक है। एंड, uh, एवरी डे मैं आपको एक न्यू हुक के बारे में बता रहा हूँ तो आपको मज़ा आ रहा होगा। सो लाइक एवरी डे एक नए हुक के बारे में हमें पता चल रहा है। अच्छा, हमें लगता था खाली React में ही हुक्स होते होंगे, use state, use effect, use context, use, uh, reducer, ज़्यादा और कितना यूज रैप, चलो ठीक है। उसके अलावा आपने देखा कितना सारा हुक्स है इसके अंदर, यूज राउट एरर, ठीक है। बस अभी फिलहाल अभी इसका नाम याद रख लीजिएगा, we have a use route या राउट एरर, ठीक है। तो हम चलते हैं हमारे, अ, React एप्लीकेशन पे, बेसिकली हमारे वी एस कोड एडिटर पे। यहाँ पे सबसे पहले we need to create one error page. अब it's totally up to you कि आपको उस एरर पेज का क्या नाम देना है, ठीक है। लेट्स गो विथ एरर या तो एरर पेज। तो, अ, हम चलते हैं हमारे, अ, पेजेस पे, ठीक है। पेजेस के अंदर मैं जाता हूँ, मैं एक न्यू, अ, फाइल क्रिएट करता हूँ, एरर, अ, पेजेस, चलो एरर पेजेस लिख देते हैं, error page dot J S x, ठीक है। It's totally up to you again, आप कुछ भी लिख सकते थे। कहने को पेज है बट कंपोनेंट ही बोले तो ही बेटर रहेगा, ठीक है। इस तरीके से मैं चल रहा हूँ। एंड यहाँ पे लेट्स से रिटर्न एच वन, अ, four O four error page, ठीक है। एंड ऑब्वियसली इसको मुझे एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंने एक एरर पेज क्रिएट कर लिया, ऑलराइट, ठीक है। अब क्या, अब हम क्या करें, अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बस कुछ नहीं करना है आपको। आपका app dot J S x file if you remember, ठीक है, यहाँ पे आना है। हमने ऑलरेडी अपना लेआउट तो क्रिएट कर ही चुका है, दिस इज आवर लेआउट, है ना। अब पहले हम क्या करते थे, पहले एट दी एंड में पाथ या ना कॉलन, एक second, path colon star by default ये अभी भी React Router में ये भी है, मैं आपको बाद में बताऊंगा, ये भी है। लेकिन अभी एक सिंपलेस्ट तरीका पता है क्या है, सिंपलेस्ट तरीका ये है, खाली अब आपको एक प्रॉप यहाँ पे पास करना है, एक प्रॉपर्टी आपको लिखनी है एंड जिसका नाम है simple, uh, error element, this is it. तो एक बार इसको लिखने से पहले मैं जल्दी से यहाँ पे चलता हूँ एंड, uh, यहीं पर ही आपको खोज करके भी दिखा देता हूँ एरर एलिमेंट सी। सो यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, when exceptions are thrown in loaders और इन एक्शंस और component rendering instead of the, uh, normal render path for your roots, ये जो रूट एलिमेंट है, ठीक है, ये जो error element, the error path will be render.
समझ रहे हो? अब ये लोडर्स क्या है मैं आपको बहुत जल्द बताऊंगा, क्योंकि अब आपको ना तो यूज इफेक्ट ना तो आपको कुछ चाहिए, just to fetch data from your API, वो हम लोडर्स के थ्रू डेटा को गेट कर सकते, फेच कर सकते। एक्शंस का क्या मतलब है? एक्शंस मतलब जब आप कोई फॉर्म क्रिएट करते हो, अब आपको कुछ भी इंडिविजुअल वो एक एक एलिमेंट हम जो यूज स्टेट की मदद से ले रहे थे स्प्रेड ऑपरेटर करके, उसकी भी नीड नहीं। खाली आप एक्शन ये जो आपका प्रॉप्स है उसको पास कर दो, आपको सारा का सारा डेटा मिल जाएगा इनपुट फील्ड का। मतलब बहुत ईजी हो चुका है, ठीक है। तो उसी तरीके से एरर एलिमेंट का काम ये है कि अगर यहाँ पे चलो कुछ गलती हो गई, या एक्शन जब आप फॉर्म हैंडल करते समय चलो कुछ गलती हो गई, या कंपोनेंट को रेंडर करते समय चलो कुछ गलती हो गया, मतलब आप होम पे जाना चाहते थे लेकिन आपने सोम लिख दिया, तब आपका ये जो रूट एलिमेंट है उसमें आप जो भी पेज या जो भी कंपोनेंट पास करोगे वहाँ वो वाला पर्टिकुलर पेज को वो रेंडर कर देगा। सिंपल है ना, देखो कितना ईजी है। आपको खाली एरर एलिमेंट लिखना था यहाँ पे, है ना, उसमें आपको अभी आपने जो जस्ट क्रिएट की दैट इज error page, इसको पास कर देना, खत्म, बस इतना ही था। एक error page create करना था और आपको ये एरर एलिमेंट वाला जो प्रॉपर्टी है उसको लिख के, आई I mean mean उसको यहाँ पे ऐड करना था एंड उसमें वो फाइल पास कर देना था। अब यहाँ पे आपको कॉमा लगेगा बाय द वे, या दिस इज इट. बस इतना करने से अब चाहे आप कहीं पे भी जाओ, किसी भी पेज पे जाके कुछ भी गलती कर दो, बट होगा ये कि मैंने कुछ उल्टा पुल्टा लिखा एंड सॉरी ये मेरा नहीं है, इसको क्लियर कर देते हैं, कुछ है यहाँ पे ऑलराइट, ठीक है। So N P M run and then dev, ठीक है। इस तरीके से मैंने की, uh, ठीक है, फाइव वन सेवन फोर पे रन कर रहा है। यहाँ पे हम चलते हैं फाइव वन सेवन फोर, ठीक है, या दिस इज इट. ये तो हमारा अबाउट पेज था, बट अबाउट के बाद भी किसी ने सोचा चलो यार Thapa Technical कुछ है क्या, सर्च करने गया, ये देखो 404 error page, ठीक है। अब उसी तरीके से होम पेज आऊँगा वापस, ये आपका होम पेज है, डोंट वरी. यहाँ पे मैं आता हूँ, कुछ उल्टा पुल्टा लिखा 404 error page. कैसा लग रहा है आपको ये, है ना कितना ज़्यादा औसम एंड कितना सिंपल कि जस्ट हमने क्या किया, वन मोर टाइम हमने जस्ट एक पेज क्रिएट की जिसका नाम था ये एरर पेज, ठीक है। हमने बस एक पेज क्रिएट किया, हमारा जो मेन ऐप लेआउट था वहाँ पे हम आए, वहाँ पे हमने एक प्रॉपर्टी ऐड की एरर एलिमेंट एंड उस पर वो फाइल को हमने पास कर दिया। दिस इज इट, बस आपका error handling ख़त्म, इतना ही था। लेकिन एक और तरीका ये है कि अभी तो 404 page आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक और हुक है जिसका आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, and that is guys const let's say error will be equal to useRouteError, ठीक है, एंड यार दिस इज इट. तो द मोमेंट आप ये uh, जो हुक है इसका यूज़ करते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो पता चल जाएगी, समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो आपको पता चलेगा कि इसका स्टेटस कोड क्या है, इसका ये क्या है, वो क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हम चलते हैं, तो कंसोल पे मैं चलता हूँ, ठीक है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, ये देख लीजिएगा इस। तो यहाँ पे जो आपको ये दिखाई दे रहा है, जहाँ पे आपको इंटरनल पता चल रहा है, स्टेटस कोड पता चल रहा है, वही हो, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। आपको इंटरनल, आपका स्टेटस कोड, आपका स्टेटस का टेक्स्ट, आप यहाँ पे डेटा दे, error no route matches URL, sorry ये देख सकते हो आप यहाँ पे, लाइक कितना ईजी हो गया ना कि ये जो यूआरएल है, ऐसा कोई तो आई I mean mean, ऐसा कोई रूट नहीं है हमारे इस एप्लीकेशन में। तो just because of one hook आपको इतने सारे डेटा मिल गए हैं। So now it's totally up to you कि क्या आप इस हुक का जो हेल्प है लेना चाहते हो या नहीं। समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं जस्ट इतना लिखने से भी मेरा काम तो हो रहा है, लेकिन ये अगर आप करते हो तो आपके पास और ज़्यादा पावर है कि आप वैलिडेशन कर सकते हो। If let's say आपका ये जो एरर डॉट स्टेटस कोड है ना, status was it a code और क्या था वो, या इट्स ओनली स्टेटस, सिर्फ status, if it is triple equal to four four O four, या right it's a four O four है ना। या गाइस आप देख सकते हो कि मैंने कुछ कोड है जिसको रखा है एंड मेरे पास वो जो इमेज है वो एक गिफी इमेज था and sort out to guys ये वाले जो भी यूज़र है, ठीक है, uh, उनके उनसे मुझे मिला है, I don't know, मुझे बस ऑनलाइन मिला, मैंने यूज़ की। सो, मैंने यूआरएल के साथ कुछ किया नहीं है, ये जिनका है सो उनका है ये, ठीक है। एंड या बस इतना ही, मैंने कुछ भी नहीं किया यहाँ पे। नॉर्मल एक आप एस मैं तो जे एस एक्स भी नहीं बोलूँगा इसको, एक सिंपल सा आपका एक एच टी एम एल है ये, बाकी कोई बड़ी बात नहीं। तो मैंने जस्ट चेक किया ना, अगर हाँ एक्चुअल में 404 है तो अब ये दिखाना, एल्स यहाँ पे आ, यहाँ पे आप लिख दीजिए the page you are looking does not exist, does not exist, ठीक है, कुछ ऐसा लिख के छोड़ दो। अगर वो नहीं हुआ तो ये आ जाए, ये देखो गाइस हो गया अपना काम। एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ, या दिस इज इट, सी कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया। बस अब यहाँ पे एक चीज़ ये है कि ठीक है, ये तो यहाँ तक तो हम आ गए, बट अब मैं वापस कैसे जाऊँ अपने होम पेज पे, मतलब मुझे बैक करना पड़ेगा, बट बहुतों को ये आइडिया नहीं होता है कि टॉप पे जाके बैक पे क्लिक करो। तो क्यों ना हम यहाँ पे एक बटन दें, ठीक है। तो कैसे होगा देखो, React में हम कैसे कर सकते हैं। ऑब्वियसली आपके मन में आ रहा होगा इधर we can go with button और we can go with anchor tag, but आपको ये तो क्लियर है कि अगर हमें रीडायरेक्ट करना है किसी और पेज पे, और अगर आप React पे काम कर रहे हो एंड बेसिकली React Router पे फिलहाल अभी, तो वहाँ पे हम एंकर टैग यूज़ नहीं करते, हम क्या यूज़ करते, nav and then link, basically दोनों एक ही, sorry nav link you know. So आपको नैव एंड देन इस तरीके से लिंक लिखना है, एंड मैंने ऊपर इंपोर्ट हो भी गया, ऑटो इंपोर्ट हो चुका है बाय डिफॉल्ट। एंड यहाँ पे आपको टू कर देना है, जैसे नॉर्मल हमने की थी इफ यू रिमेंबर, एंड एक फॉरवर्ड स्लैश दे दीजिए। तो ये बाय डिफॉल्ट किसी भी पेज पे अगर वो रहेगा तो वो अपने होम पेज पे रीडायरेक्ट हो जाएगा। किसी भी पेज पे ऑन दो, वो शायद अबाउट पे था, शायद वो मूवीज़ के पर्टिकुलर इंडिविजुअल पेजेस पे था, बट द मोमेंट इस पे क्लिक करेगा वो होम पेज पे चला जाएगा, टू होम पेज, ठीक है। इस तरीके से मैंने इतना लिख दिया। अब अगर इतना मैं करता हूँ तो आप देख सकते हो go back to home page click करूँगा, मैं यहाँ पे आ गया। मैं वापस यहाँ जा रहा हूँ, देखो मैं अबाउट पे हूँ ना, चलो मैं मूवीज़ पे चलता हूँ। एंड मूवीज़ पे जाके उल्टा पुल्टा, ये देखो मैं यहाँ पे आ गया, go back to home page. And guys मेरे पास एक क्लास है, ठीक है, बटन करके, मुझे ये देखना है कि ये दिखता कैसा है एक बार ये। ऑलराइट, ठीक है, ये साइड बाय साइड क्यों दिख रही है गाइस, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है। मैंने कुछ मिस्टेक की है क्या यहाँ पे? एरर सेक्शन तो है, एंड ये जो मेरा एरर सेक्शन है कॉपी करता हूँ, ठीक है। देखो एक सिंपल टास्क तो ये है कि अगर मैं यहाँ पे चलता, इनका मेन रूट कौन है भाई, ये है क्या, ठीक है। डिस्प्ले यहाँ पे अगर फ्लेक्स का डायरेक्शन कॉलम, ठीक है, फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम मुझे लिखना पड़ेगा ताकि ये एक के नीचे एक आ जाए, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है, बट है ना, बट अभी वापस वो चला जाएगा, ठीक है। एक काम करता हूँ, डोंट वरी, मैं सी एस एस आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have this error section, display flex था तो फ्लेक्स का डायरेक्शन कॉलम, ठीक है। तो गाइस एटलीस्ट सी एस एस थोड़ा बहुत तो भी आना ज़रूरी है, है ना, ताकि आप एटलीस्ट ये छोटा मोटा चीज़ें को आप कर सको, है ना, वरना सोचते रह जाते क्या हो गया था, वो साइड में क्यों आ रहा है। मोस्ट ऑफ द टाइम यही होता है, फ्लेक्स का इधर रो या कॉलम, इसी के साथ आपको खेलना रहता है। एंड या मेरा काम हो गया। So we have done with our error page, but there is one more way, एक और तरीका है जिससे आप एरर पेज को क्रिएट कर सकते हो। एंड उसको क्रिएट करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। यहाँ पे आप देख सकते हो how to handle a not found error page, कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। एंड यहाँ पे आपको पूरा बता, देखो ना, चाहो तो आप डेट टू इसी को ही कॉपी कर सकते हो, यूज राउटर राउट एरर है ना, आप देखो ना इस तरीके से लिख सकते हो, एरर डॉट स्टेटस टेक्स्ट और एरर डॉट मैसेज, ये आप कर सकते हो। एंड बेसिकली uh, करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। जो सेकंड तरीका है वो uh, वो भी बहुत ईजी है। इट जस्ट यहाँ पे आपने ग्लोबल टारगेट की, आपको करना ये होगा कि आपको एक जो, चलो ठीक है चिल्ड्रन है, एकदम लास्ट में ना कि आप पाथ क्रिएट कीजिए, ठीक है, एंड that पाथ को आप एक वाइल्ड रूट दे दीजिए, इसको हम वाइल्ड रूट कह सकते हो आप एक तरीके से, एंड या wild card, sorry not only wild, it's a wild card route. And यहाँ पे आप ये जो एलिमेंट है वो पास करके आप डेडिकेटेड एक नॉट फाउंड पेज या 404 page create कर सकते हो, और एल्स हमने जो बनाया वही हम पास कर सकते हैं यहाँ पे। एंड कहीं ना कहीं इसको ना आपको इस तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि वो एरर चला जाए। तो ये आप एक डेडिकेटेड आप इस तरीके से भी कर सकते हो, हाँ बाय द वे। तो चलो इसको फिलहाल के लिए इसको मैं हटा देता हूँ अभी, and let's check it out कि ये काम करता है या नहीं। ओ या this is it, see unexpected application error 404 not found, hey developer you can provide a way better UX। <laughs> Oh my god, ठीक है, ये ये मतलब मज़ा आ गया। देखो इसका अलग ही दुनिया है। अभी मैं होम पेज पे हूँ, चलो मैं उल्टे पुल्टे पेज पे जाता हूँ एंड सी बता भी रहा unexpected application error. So this is the reason why क्यों वो इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा था। यहाँ पे देखो 404 not found, you provide a way. तो now again guys it's totally up to you. आपको करना होगा ये कि बस अब आपको ना, जहाँ तक मैं मुझे मालूम है कि अब आ, आपको एक फ़ाइल क्रिएट करना पड़ेगा एंड उसका नाम होगा नॉट फाउंड करके, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ। सो, जो हमने फाइल पास किया वो तो काम नहीं कर रहा है, but let's create one more file जिसका नाम है not found dot J S X. And जो ये मैंने एरर पेज पे बनाया ना, इसी को ही कॉपी करके मैं यहाँ चिपका दूंगा बाय द वे, ठीक है। इट जस्ट मुझे ये एरर पेज के बदले नॉट फाउंड, चलो ठीक है, नॉट फाउंड आई गेस, या perfect. So it's a not found, control S save. यहाँ पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे इसको रखता हूँ, एंटर हिट करता हूँ, नॉट फाउंड, ठीक है। लेट्स चेक इट आउट अब क्या होता है। मैं अब अगर यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे एंड रिफ्रेश करता हूँ, ऑलराइट गाइस, तो even after doing not found वाला पेज स्टिल वो मुझे इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो आप बताना चाहूँगा कि गाइस ये वाला जो अप्रोच है ये तो मैं यूज़ नहीं करता हूँ, बट मैंने सोचा कि जब हम वर्ल्ड बेस्ड रिएक्ट कोर्स बना ही रहे हैं तो क्यों ना मैं जितना हो सकता था तरीका आपको बताऊं। तो मैंने ये आई मीन मैंने ट्राई तो नहीं किया, जस्ट अभी आपके साथ मैं ये ट्राई कर रहा हूँ। मैंने बस ऑनलाइन देखा था कि हम हाँ ऐसा कर सकते हैं, but I prefer to go with ये वाला तरीका, you know error element as a props and आप उसमें पास कर दो, क्योंकि एट दी एंड लाइक ये करना कहीं ना कहीं थोड़ा सा वो लग रहा है, एक झंझट लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे ये अपनी ही दुनिया मुझे मिल रहा है यहाँ पे, बट मुझे इनकी दुनिया नहीं चाहिए, मुझे अपनी दुनिया चाहिए, समझ रहे हो ना। सो, uh, ये तरीका तो हम पहले करते थे, बट अभी फ़िलहाल अब हम इसको नहीं करके ये वाला जो सिंपल तरीका है ये हम करेंगे। सिंपल, बस इतना ही। सिंपल एक एरर पेज को क्रिएट करना है, उसमें वो यूज़ राउट एरर हुक का आप मदद लीजिए, उसके अंदर जो जो प्रॉपर्टी मिलती है उसको आप यूज़ कीजिएगा एंड उस पेज को बस आपको किसी तरीके से आपके जो ऐप लेआउट का जो पेरेंट कंपोनेंट है वहाँ पे आपके एरर एलिमेंट वाली प्रॉपर्टी में आप उसको पास कर दीजिए एज अ वैल्यू, खत्म। आपका एरर पेज बन के रेडी है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। या this is it and go back to home page, या this is it. So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। हो वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम एक वेबसाइट क्रिएट करने के लिए एक नेविगेशन बार, हेडर फिक्स करना, एक्टिव लिंक है ना, अबाउट पेज क्रिएट करना, वो सब तो हम ऑलरेडी कर ही चुके हैं, अब बहुत ईजी हो चुका है। एटलीस्ट एक स्टैटिक वेबसाइट तो आप बहुत ईजिली क्रिएट कर लोगे। बट हाँ, कल के दिन में एक और चीज़ ये बताऊंगा कि आप गो बैक या redirect to back home page या जो भी अलग अलग तरीके हैं, एक और हुक्स है उसके बारे में मैं आपको कल के वीडियो में बताने वाला हूँ। तो guys happy Rakshabandhan to everyone, you know आज फाइनली यार रक्षाबंधन है, बट uh, अब मैं आपको मिलता हूँ कल के वीडियो में। आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा एंड गाइस प्लीज़ सपोर्ट, आपका एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत हेल्प uh, करेगा, मुझे बहुत मोटिवेट करेगा ताकि मैं आप लोगों के लिए और ऐसे ऑसम वीडियोस बनाते रहूँ, ठीक है, latest and up to date. तो uh, मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.